हेसो वाटसप गाईज वेलकम टू माई चैनल दोस्तो आज कल एयरपोर्ट्स का क्रेज काफी ज्यादा है और इसी क्रेज को देखते हुए हम आपके लिए लाए हैं ब्लू पंक्ट के एयरपोर्ट्स दोस्तो आज की इस वीडियो में आप और हम जानेंगे इन ही एयरपोर्ट्स के फीचर्स और इसके प्राइज के बारे में आखिर कमपनी हमें ये एयरपोर्ट्स कितने प्राइज में देगी दोस्तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होको तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसी ऐसी इंटरस्टिंग वीडियो हम अपने इस चैनल पे लाते रहते हैं तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इन इयरपोर्ट्स के प्राइज की अगर हमारे बजट में इयरपोर्ट्स होंगे तब ही तो हम इनको लेंगे दोस्तों जो इन इयरपोर्ट्स का प्राइज है वो है 6,999 रुपे जो की एक अफोर्डेबल प्राइज है तो चले दोस्तो अब जानते हैं battery के बारे में तो यार जो ये airports है इन में हमें मिल जाती है 70mane की battery और जो इसका charging case है उसमें हमें मिल जाती है 114mane की battery तो यार इन airports में हमें 2 mic देखने को मिलेगे जो पहला mic होगा वो तो हमें HD sound produce करेगा जो दूसरा mike होगा वो जो extra noise है उसको cancel करेगा दोस्तों ये airport जो sound produce करेंगे वो काफी high quality का sound ये produce करेंगे जो हमारे गाने में छोटी से छोटी detail होगी उसको भी ये हमें clearly सुनाई देगे दोस्तों ये sound के मामले में Government's काफी अच्छे ہیں आप इनको जरूर लीजिएगा दोस्तों जो ये एरपोर्ट्स होंगे ये वाटर प्रूफ और स्वेट प्रूफ होंगे ये आपकी पर्फोर्मेंस में कुछ भी गडबड़ी नहीं आने देंगे चाहे आप इनको बारिस में यूज करें या फिर आप प्ले में यूज करें चाहे आपको कितना भी पसीवना आ जाए इनकी प्रूफोर्मेंस पे कुछ भी परक नहीं पड़ने वाला तो याज जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसकी बैटरी काफी दंदार है आप इसके चार्जिंग केस और इन एरपोर्ड को एक बार चार्ज करके 36 हवर तक यूज कर पाएंगे दोस्तों ये एरपोर्ड काफी स्मार्ट है आप इन पर गूगल असिस्टेंट और हाई सीरी को भी यूज कर सकते हैं आप चाहे तो अपने मोबाइल का कोई भी SMS या कोई भी सोंग बस अपनी वोईस से ही चलवा या बंद करवा सकते हैं दोस्तों जी ये एरपोर्ड है इनकी कनेक्टिविटी भी काफी हाई होनी वाली है क्यूंकि हमें इसमें मिलेगा Bluetooth 5.0 का सपोर्ट तो यार कमेंट बोक्स में आप मुझे को बताना की आपको ये एरपोर्ड कैसे लगे आज की वीडियो को मैं यही पर समाप्त करता हूँ